जय हिंद बच्चों। बच्चों, मैं Ajay Kumar Varanasi, उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल nav shikshan पे स्वागत करता हूँ। बच्चों, आज Amar ujala अखबार में एक ये डिटेल निकली है। अब हर छात्र की होगी 12 अंकों की यूनिक आईडी। आपने सही पढ़ा है। और अब बच्चों आपकी एक यूनिक आईडी बनने जा रही है, तो आइए इसकी डिटेल को समझें। इसके पीछे है बच्चों एक राष्ट्र एक छात्र, ठीक है, यानी कि जो बच्चे बाल वाटिका से, मतलब जो एल के जी यू के जी से पढ़ रहे हैं, जो पी एच डी तक यह काम करेगी आईडी, ठीक है। ढाई करोड़ छात्रों को अपार तैयार, तो इसका नाम अपार दिया गया है। तो आइए इसके बारे में डिटेल से हम लोग पढ़ेंगे आखिर है क्या, ठीक है। अब इसमें देखिए, नई दिल्ली वाले Amar ujala में छपा है, एक राष्ट्र एक छात्र के तहत अब हर छात्र की विशिष्ट पहचान 12 अंकों की आईडी होगी, जो उसकी बाल वाटिका से पीएचडी की पढ़ाई और नौकरी पाने तक मददगार होगी। आधार कार्ड की तर्ज पर काम करने वाली इस आईडी को automated permanent academic account registry का नाम दिया गया है। तो अपार का फुल फॉर्म बच्चों है, ए से हो गया आपका ऑटोमेटेड, पी से हो गया परमानेंट, ए से हो गया एकेडमिक, ए से हो गया अकाउंट, फिर आर से हो गया रजिस्ट्री। तो इस तरह से इसका फुल फॉर्म है बच्चों, ठीक है। यह योजना शैक्षिक सत्र 2024-25 से लागू होगी, लेकिन स्कूलों द्वारा अभी से डाटा लिया जा रहा है, कई स्कूलों ने लेना आरंभ कर दिया है। केंद्र सरकार ने उच्च शिक्षा से जुड़े साढ़े चार करोड़ छात्रों और ढाई करोड़ को अपार प्रदान कर दिया है, ऑलरेडी देखिए प्रदान कर दिया है। शेष छात्रों के लिए अपार का निर्माण जारी है। स्कूलों छात्रों की यूनिक आईडी बनाने के लिए राज्यों से जानकारियां जुटाई जा रही हैं। अब देखिए जो आपकी स्कूल है आपसे पूरी जानकारी जुटाएगी। आज जैसे उत्तर प्रदेश के बच्चे हैं तो उनका तो ऑलरेडी आधार लिया जा चुका है कई तरीके से, कई योजनाओं में, तो उनका तो डायरेक्ट है, तो आधार इसमें मेन यूज होगा बच्चों। योजना लागू होने पर स्कूल से लेकर उच्च शिक्षा तक छात्र देश में कहीं भी जाकर अपनी पढ़ाई पूरी कर सकते हैं। तो राज्य का बच्चों अंतर नहीं पड़ेगा। आप बताएँगे बस कि ये देखिए हमारी APAAR ID है, आईडी है, आप कहीं पे भी पढ़ने जाएँगे आप पे तुरंत आपको असली मानकर आपका तुरंत सिलेक्शन या आपको पढ़ने का मौका दे दिया जाएगा, ठीक है। फिलहाल ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट से लेकर अन्य जटिलताओं के कारण इस प्रक्रिया में परेशानियों का सामना करना पड़ता है। मतलब माइग्रेशन बच्चों सर्टिफिकेट लेना होता है। अगर आप एक राज्य से दूसरे राज्य जाते हैं, मान लीजिए आपके पापा मुंबई चले गए, गुजरात चले गए, तब माइग्रेशन सर्टिफिकेट लाओ, ये लाओ, वो लाओ, बहुत दिक्कत होती है। अपार से बहुत ही मतलब आसानी से सब कार्य बच्चों हो जाएँगे, ठीक है। अब इसमें देखिए ये तो ऑलरेडी मैंने बताया है कि शिक्षा, छात्रवृत्ति व नौकरी में होगी मददगार, दूसरे राज्यों के स्कूल या कॉलेज में भी पढ़ाई होगी आसान, तो बहुत आसानी से हो जाएगी, कोई भी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा।
इस तरह से करेगा काम। बाल वाटिका में जैसे ही छात्र दाखिला लेगा उसकी अपार जो आईडी है वो बन जाएगी, ठीक है। इसमें छात्र व माता-पिता के नाम, जन्मतिथि, लिंग, फोटो व आधार नंबर डाला जाएगा। तो आधार देखिए मेन है बच्चों, ठीक है। यह आईडी उसके उच्च शिक्षा में भी काम आएगी। बोर्ड परीक्षा, जेईई, नीट, जैसे आप इंजीनियरिंग की परीक्षा देने जाएंगे, बोर्ड दसवीं देने जा रहे हैं, बारहवीं देने जा रहे हैं या मेडिकल की परीक्षा देने जा रहे हैं या सीयूईटी देने जा रहे हैं, सभी जो अन्य जो राष्ट्रीय प्रवेश परीक्षाएं हैं उनके आवेदन में छात्र को यही आईडी अपलोड करनी होगी। तो ये बच्चों ये देखिए सबके लिए कंपलसरी है, आप कोई सोचे कि नहीं हम नहीं कराएंगे तो ऐसा कुछ भी नहीं है। अब देखिए डिजी लॉकर व एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट से जुड़ेगी। डिजी लॉकर बच्चों काफ़ी अच्छा है। कैसे कहीं आप नौकरी करने जाते हैं, कुछ करने जाते हैं तो अपने सर्टिफिकेट दिखाने जाते हैं ना कि भाई ये हमारा सर्टिफिकेट, हमने इतना पढ़ा है, हमारी नौकरी इस बिहाफ पे दिया जाए। अब सर्टिफिकेट असली ले जाने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपने डिजी लॉकर में उसको अपलोड कर दिया तो डिजी लॉकर से ही वो लोग आपका सब कुछ देख लेंगे, ठीक है। तो यह आईडी डिजी लॉकर व एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट से भी जुड़ रही है। अब कोई छात्र किसी कोर्स, डिग्री, सर्टिफिकेट, स्किल या अन्य उपलब्धि हासिल करेगा तो उसके सर्टिफिकेट उससे जुड़ जाएंगे अपने आप से, ठीक है। इससे छात्र की शैक्षिक योग्यता व सर्टिफिकेट की जांच अलग से नहीं करनी होगी। अब बच्चों देखिए कोई भी अगर नौकरी लगती है ना तो सर्टिफिकेट की जांच होती है, वो असली है कि नकली है, तब इसका भी चक्कर खत्म हो जाएगा, ठीक है। पढ़ाई के बाद कैंपस प्लेसमेंट और नौकरी में भी इसी यूनिक आईडी से सत्यापन हो जाएगा। तो अगर कोई कंपनी लेती भी है तो आप असली है नकली है इसी आईडी से सत्यापन हो जाएगा, उसके लिए कोई परेशानी नहीं होगी। इससे देखिए इन्होंने जो अनिल सर हैं, अध्यक्ष हैं नेशनल एजुकेशन टेक्नोलॉजी फोरम के, उन्होंने ये बताया है इस आईडी से बोर्ड परीक्षा, JEE main, NEET, CUET, UG, PG समेत अन्य राष्ट्रीय जो भी प्रतियोगी परीक्षाएं, दाखिला, छात्रवृत्ति से लेकर नौकरी तक अभ्यर्थी का सत्यापन आसान हो जाएगा। यदि कोई छात्र बीच में पढ़ाई छोड़ता है तो उसे ट्रैक <clears throat> करना आसान होगा। प्रवेश परीक्षा में कोई भी छात्र किसी अन्य की जगह परीक्षा नहीं दे पाएगा। आप अक्सर पढ़ते होंगे कि किसी और जगह के बच्चे जाके छात्र देख रहे दे रहे थे, तो गलत है, तरीका गलत है, आपको पता है। तो नकली छात्र ऐसे पकड़े जाएंगे, उनका सिलेक्शन नहीं होगा। जो मेहनत बच्चे करेंगे वही सफल होंगे। सर्टिफिकेट और डिग्री के फर्जीवाड़ा से निजात मिलेगी, छात्रों का डाटा पूरी तरह से सुरक्षित रहेगा। तो काफ़ी अच्छी है यूनिक आईडी। तो आपसे जब भी आप यूनिक आईडी के लिए डिटेल्स मांगे जाएं तो आप स्कूल को तुरंत दे दीजिएगा, ताकि एक आपकी यूनिक आईडी बच्चों बन सके। ये थी important detail. Thank you, thank you very much.